हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम माइक्रो इकोनॉमिक थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि पिछले वीडियोस में आप लोग पढ़ चुके हैं कि how many parts of economics, there are five parts of economics. First is consumption and second part of economics is production. Production यानी उत्पादन। उत्पादन की फील्ड में हम उत्पादन से संबंधित समस्त अवधारणाओं का अध्ययन करते हैं, जिसमें अब तक के वीडियोस में आप प्रोडक्शन और प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में डिटेल में पढ़ चुके हैं। प्रोडक्शन से रिलेटेड एक और अवधारणा है जिसका नाम है कोस्ट, थ्योरी ऑफ कोस्ट यानी लागत की अवधारणा। सबसे पहले तो हम ये समझें कि लागत यानी कोस्ट किसे कहा जाता है। लागत जिसका सीधा-सीधा संबंध उत्पादक से होता है, उत्पादन से होता है। उत्पादन की प्रक्रिया को करने के दौरान एक उत्पादक के द्वारा जो समस्त खर्चे वहन किए जाते हैं उन्हें लागत का नाम दिया जाता है। लागत कई प्रकार की होती है, जिनमें मुख्य लागतों को हम पढ़ रहे हैं जो निम्न प्रकार से हैं। अर्थशास्त्र में लागत शब्द को कई अर्थों में प्रयुक्त किया जाता है, अतः लागत की प्रमुख अवधारणाएं निम्न प्रकार से हैं, जिनमें सर्वप्रथम है वास्तविक लागतें। उत्पादन की वास्तविक लागत को एल्फ्रेड मार्शल तथा अन्य नव क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने सभी प्रकार के श्रम की अनुपयोगिता अथवा कष्ट एवं पूंजी के बचत के लिए प्रतीक्षा के रूप में परिभाषित किया है, जो उस वस्तु के उत्पादन के लिए आवश्यक है। आजकल बहुत कम अर्थशास्त्री इस वास्तविक लागत के सिद्धांत का उपयोग करते हैं। इसके पश्चात आती है मौद्रिक लागतें। मौद्रिक लागत, जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, वे लागतें जिनका भुगतान मुद्रा के रूप में किया जाता है। किसी वस्तु की मौद्रिक लागतों में फर्म की सभी लागतें शामिल होती हैं, जिसमें सुव्यक्त लागतें और अव्यक्त लागतें शामिल हैं। सुव्यक्त लागतें, सुव्यक्त लागतों में फर्म के द्वारा बाजार से खरीदे अथवा किराए पर लिए गए साधनों के भुगतान को शामिल करते हैं। अव्यक्त लागतें, अव्यक्त लागतों में उद्यमी के स्वयं के साधनों को दिए जाने वाले भुगतान को शामिल किया जाता है, जिसका प्रयोग उत्पादन में होता है।
सुव्यक्त लागत, जिसमें अभी आपने सुना कि फर्म के द्वारा बाजार से खरीदे या किराए पर लिए गए साधनों को किया जाने वाला भुगतान, इसमें उत्पत्ति के समस्त साधनों के भुगतान शामिल हो जाते हैं, जैसे श्रम को दी जाने वाली मजदूरी, भूमि को दिया जाने वाला लगान, पूंजी को दिया जाने वाला ब्याज, संगठनकर्ता का वेतन और उद्यमी का लाभ इत्यादि। अब हम लेखांकन लागतों के बारे में चर्चा करते हैं। लेखांकन लागतें, सुव्यक्त लागतों को लेखांकन लागतें कहा जाता है। इन खर्चों को लेखाकार फर्म के बही खातों में दर्ज करता है, यानी सीधे-सीधे शब्दों में कहें तो उत्पत्ति के विभिन्न साधनों पर किया जाने वाला खर्चा सुव्यक्त लागत के अंतर्गत शामिल किया जाता है और इसी को लेखांकन लागत भी कहा जाता है। आर्थिक लागत, आर्थिक लागतों में सुव्यक्त लागतों और अव्यक्त लागतों को शामिल करते हैं। समान लाभ को हम आर्थिक लागत का हिस्सा मानते हैं। निजी लागत बनाम सामाजिक लागत। एक फर्म द्वारा फर्म कार्य को या कहीं की वस्तु को उत्पादित करने के लिए व्यय की गई सुव्यक्त एवं अव्यक्त लागतों का योग उसकी निजी लागत कहलाती है। एक फर्म की उत्पादन के कारण अन्य फर्म या उपभोक्ता को पहुंचाए गए बाह्य लाभ तथा हानियाँ सामाजिक लागत होती है, जिसका उत्पादन के समय ध्यान नहीं रखा जाता है। अवसर लागत। अवसर लागत का मतलब है कि किसी वस्तु की अवसर लागत वह अन्य सर्वोत्तम विकल्प है जो इसने बजाय उन्हीं साधनों से अथवा उसी मौद्रिक मूल्य वाले साधनों के द्वारा उत्पादित किया जा सकता था। आप इसे एक छोटे से उदाहरण से समझ सकते हैं। जैसे एक श्रमिक है, एक श्रमिक के सामने जो शारीरिक श्रम करके अपनी आय अर्जित कर रहा है, उसके सामने बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। वो जिन अवसरों का त्याग करता है किसी एक पर्टिकुलर अवसर को प्राप्त करने के लिए, उन त्यागे गए अवसरों की लागतों का योग अवसर लागत कहलाता है। लागत वक्र। अब हम लागत वक्र के बारे में पढ़ेंगे। लागत का अध्ययन हम समय के संदर्भ में करते हैं और समय के संदर्भ में हम लागतों को दो भागों में विभक्त करके अध्ययन करते हैं, अल्पकालीन लागतें और दीर्घकालीन लागतें। अल्पकालीन लागतें अल्पकालीन उत्पादन फलन से संबंधित होती है। जैसा कि पिछले वीडियोस में आप पढ़ चुके हैं कि अल्पकाल में जब एक उत्पादक उत्पादन करता है तो वह जिन साधनों को प्रयुक्त करता है उन साधनों को हम दो भागों में विभक्त करते हैं, एक स्थिर साधन और दूसरा परिवर्तनशील साधन। स्थिर साधन वह साधन है जिसे अल्पकाल में बढ़ाया या घटाया नहीं जा सकता है।
जबकि परिवर्तनशील साधन वह साधन होता है जिसकी मात्रा में अल्पकाल में वृद्धि या कमी की जा सकती है। जब अल्पकाल में एक उत्पादक एक स्थिर साधन के साथ एक परिवर्तनशील साधन की मात्रा को प्रयुक्त करता है और परिवर्तनशील साधन की मात्रा को निरंतर बढ़ाता है तो उत्पत्ति में जो है ह्रासमान प्रतिफल का नियम लागू होता है। अर्थात एक सीमा के पश्चात परिवर्तनशील साधन के द्वारा प्राप्त होने वाला सीमांत उत्पादन लगातार घटता चला जाता है। इसे हम उत्पत्ति ह्रास नियम के नाम से पुकारते हैं और इस उत्पत्ति ह्रास नियम का ही प्रभाव लागत पर भी दिखाई देता है। अर्थात अल्पकालीन लागतें भी दो प्रकार की होती हैं, जिसमें स्थिर लागत और परिवर्तनशील लागत दो प्रकार की लागतों को शामिल किया जाता है। स्थिर साधनों के लिए जिन लागतों को वहन किया जाता है उन्हें हम स्थिर लागत के नाम से जानते हैं और परिवर्तनशील साधन के लिए चुकाई जाने वाली कीमत या लागत परिवर्तनशील लागत के नाम से जानी जाती है। स्थिर साधन के लिए चुकाई जाने वाली लागत, जिसे स्थिर लागत कहा जाता है, इसका उत्पत्ति की मात्रा से कोई सरोकार नहीं होता है। अर्थात यदि उत्पादन शून्य हो रहा है, यानी बिल्कुल भी नहीं किया जा रहा है, तो भी इन लागतों को एक निश्चित मात्रा में वहन किया जाता है और यदि उत्पादन अधिकतम किया जा रहा है तो भी इन्हें एक निश्चित मात्रा में वहन किया जाता है। जबकि परिवर्तनशील लागत, जो कि परिवर्तनशील साधन के लिए चुकाई जा रही है, सीधे-सीधे उत्पत्ति की मात्रा से संबंधित होती है। जब उत्पादन बढ़ता है तो परिवर्तनशील लागतों में भी वृद्धि होती है। जब उत्पादन होता है तभी परिवर्तनशील लागतें वहन की जाती है, अन्यथा परिवर्तनशील लागतें एक उत्पादक के द्वारा वहन नहीं की जाती हैं। अल्पकालीन लागतें वे लागतें हैं जो किसी फर्म को उस समय उठानी पड़ती है जब कुछ साधन, विशेषकर पूंजी, साज सामान, भूमि, प्रबंध आदि स्थिर रहते हैं। कुल लागत जिसे हम दो भागों में विभक्त करते हैं, जैसा मैंने आपको अभी बताया कि स्थिर और परिवर्तनशील लागत, यानी कुल लागत TC total cost is equal to कुल स्थिर लागत यानी TFC total fixed cost plus कुल परिवर्तनशील लागत यानी TVC total variable cost. So TC जो है यह है टीएफसी और टीवीसी का योग होती है। इस रेखा चित्र में आपको दो अलग-अलग रेखा चित्र दिखाई दे रहे हैं। एक रेखा चित्र जिसे टीएफसी नाम दिया गया है, इसे एक इंटरसेप्ट छोड़ करके बनाया गया है, जो ओ एक्स एक्सिस के समानांतर पड़ी हुई रेखा के रूप में आपको दिखाई दे रहा है। इससे ये स्पष्ट होता है कि चाहे उत्पत्ति की मात्रा शून्य हो, चाहे उत्पत्ति की मात्रा अधिकतम हो, इन लागतों को एक निश्चित मात्रा में ही उत्पादक के द्वारा वहन किया जाता है। जबकि टीवीसी कर्व जो कि आपको ओरिजिन से स्टार्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये मूल बिंदु से शुरू होकर के ऊपर की ओर बढ़ता है। मूल बिंदु से शुरू होकर ऊपर की ओर बढ़ता हुआ TVC curve total variable cost curve है और ये नीचे से ऊपर बढ़ते हुए ये स्पष्ट कर रहा है कि जैसे जैसे उत्पत्ति की मात्रा में वृद्धि होती है वैसे वैसे इन लागतों में भी वृद्धि होती चली जाती है। जब टीएफसी और टीवीसी इन दोनों को जोड़ दिया जाता है तो टीसी वक्र जो कि टीवीसी के ऊपर बनाया हुआ है, ये हमें प्राप्त होता है। टीसी वक्र टीएफसी और टीवीसी इन दोनों का योग होता है। टीवीसी वक्र जो है, इसे आप ध्यान से देखेंगे तो इस वक्र में आपको दो तरह की शेप नजर आएगी। प्रारंभिक अवस्था में टीवीसी वक्र का जो हिस्सा है वह ओ एक्स अक्ष की तरफ झुकता हुआ दिखाई देता है और एक बिंदु के पश्चात ये ऊपर ओ वाई अक्ष की तरफ मुड़ता हुआ दिखाई देता है। इसका अभिप्राय ये है कि प्रारंभिक दौर में लागतों में जो वृद्धि हो रही है, लागतों के बढ़ने की दर घटती हुई है। क्यों? क्योंकि ये परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के कारण ऐसा होता है। जो नियम यह कहता है कि प्रारंभिक अवस्था में जब एक स्थिर साधन के साथ एक परिवर्तनशील साधन को प्रयुक्त किया जाता है तो परिवर्तनशील साधन के द्वारा प्राप्त होने वाला सीमांत उत्पादन प्रारंभ में एक सीमा तक बढ़ता है, उसके पश्चात अधिकतम स्तर पर पहुंच करके यह गिरना शुरू कर देता है। तो जिस स्थान पर परिवर्तनशील साधन का सीमांत उत्पादन बढ़ता है उस स्थान पर परिवर्तनशील लागतों में कमी होती है, सीमांत लागतों में कमी होती है और कुल लागत जो है वह बढ़ रही है, लेकिन उसके बढ़ने की दर घटती हुई है। इसके पश्चात जो कुल परिवर्तनशील लागत है यह बढ़ती हुई दर से बढ़ती हुई आपको दिखाई दे रही है। तो एक पड़ी हुई रेखा अर्थात जो ओ एक्स अक्ष के समानांतर है वह टी एफ सी है और कुल परिवर्तनशील लागत वक्र मूल बिंदु से प्रारंभ होकर ऊपर की ओर चढ़ता हुआ है, जिसका अभिप्राय ये है कि उत्पादन में वृद्धि होने पर कुल परिवर्तनशील लागतों में भी वृद्धि होती है। टीवीसी तथा एसटीसी के बीच अंतर प्रत्येक उत्पादन स्तर पर समान होता है। एसटीसी तथा टीएफसी के बीच का अंतर कुल परिवर्तनशील लागत की मात्रा को व्यक्त करता है। Thank you.